भारत पाकिस्तान के सुपरहिट मुकाबले पर हमारी महा कवरेज जारी है। उससे पहले आपको एक और बड़ी खबर बता दें, महाराष्ट्र में इस वक्त फडणवीस कैबिनेट का विस्तार हो रहा है। खास बात है कि कांग्रेस से बीजेपी में हाल ही में शामिल हुए Radhakrishna Vikhe Patil ने मंत्री पद की शपथ ली है और ऐसा माना जा रहा था कि उन्हें कैबिनेट में शामिल किया जाएगा। कांग्रेस के कद्दावर नेता हैं और आपको बता दें कि ना सिर्फ वो बल्कि उनके बेटे ने भी बीजेपी ज्वाइन किया। उनके बेटे तो जीत कर अब संसद भी पहुंच चुके हैं। तो बताया जा रहा है कि इस कैबिनेट रिशफल में यानी जो विस्तार हो रहा है इसमें जो सहयोगी दल हैं उनके नेताओं को जगह दी जा रही है। हालांकि जो नए मंत्री बनेंगे उनके पास वक्त बहुत कम होगा काम करके दिखाने को, क्योंकि सितंबर या अक्टूबर में फिर से चुनाव हो सकते हैं महाराष्ट्र में। तो उससे पहले आप देख सकते हैं तस्वीरें हैं किस तरह से विस्तार हो रहा है फडणवीस कैबिनेट का। और दूसरी तस्वीर है उद्धव ठाकरे की, जो अपने 18 सांसदों के साथ अयोध्या पहुंचे, रामलला के दर्शन किए। तो ये सारी तैयारियां आपको जो नजर आ रही हैं ये आने वाले चुनाव के ओर संकेत करते हैं। तो आपको बता दें 13 नए मंत्री बनाए गए, यानी कि कुछ, कुछ मंत्रियों को ड्रॉप किया गया होगा और उनके जगह पे नए मंत्रियों को जगह मिली होगी। और इसमें कोशिश की गई होगी कि हर पार्टी के जो सहयोगी दल हैं बीजेपी के, उन्हें जगह दी जाए। और साथ ही साथ इसमें उन नेताओं को भी जगह मिली है जो कांग्रेस या फिर एनसीपी छोड़ के बीजेपी में शामिल हुए हैं लोकसभा चुनाव से पहले। तो महाराष्ट्र में आप देख सकते हैं राजनीति की जो तस्वीर साफ होती जा रही है। सितंबर अक्टूबर में वहां विधानसभा चुनाव होने हैं, ठीक उससे पहले उसकी सरगर्मियां तेज हो गई हैं।